हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारी GURUNEETi के फिजिक्स में नाइन्थ लेक्चर की, जिसमें हम टॉपिक कवर करने वाले हैं स्ट्रिंग वेव और एसएचएम, मतलब वेव थ्योरी और एसएचएम। तो पीवाईक्यू के जो क्वेश्चंस की सीरीज है GURUNEETi, उसमें हम जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2013 से लेकर के 2022 तक के उनको कवर कर रहे हैं। उसी सीरीज का हमने नाम दिया, को नाम हमने नाम दिया है GURUNEETi। और अब नाइन्थ लेक्चर में शुरुआत करते हैं स्ट्रिंग वेव से। तो स्ट्रिंग वेव एक का पहला क्वेश्चन आपको बोला हुआ है, एक वेव है जो कि पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में चल रही है और वाई डायरेक्शन में पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो है वो आ, वो वन मीटर है इसका एम्पलीट्यूड, और वेवलेंथ इसकी टू मीटर है और फ्रीक्वेंसी जो है इसकी वन बाई पाई हर्ट्ज है। तो आपको बताना है इसके लिए सही इक्वेशन क्या होगी। देखो सिंपल सी बात है, जब भी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में कोई वेव चले तो ओमेगा टी और के एक्स ये दोनों के साइन डिफरेंट होंगे। मतलब ओमेगा टी और के एक्स या तो दोनों में से कोई एक प्लस कोई एक माइनस में होना चाहिए, दोनों प्लस या दोनों माइनस में नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो अब सबसे पहले तो यहाँ पे आपको वेवलेंथ दिया हुआ है, तो लैम्डा दिया हुआ है, उसको मैं टू पाई में डिवाइड करके क्या निकालूंगा, के। तो क्या आएगा two pi by two pi K बराबर वन। ओमेगा क्या होता है, two pi F two pi one upon pi, और ये हो जाएगा टू, ठीक है। तो ओमेगा जो था वो वन और टू हो जाएगा। अब इसके बाद अपन इसमें बात करते हैं, अब इसमें इक्वेशन क्या हो जाएगी, y बराबर one sine omega t minus of k x, है ना, या तो ये से हो सकती है या फिर k x minus omega t भी हो सकती है, ठीक है। तो one sine k x minus omega t, अब वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें सब में x पहले ना, तो k x minus omega t के फॉर्म में अरेंज करना है। तो वन की जगह वन आ गया, ये एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड वन दिया हुआ आपको, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड जो है वो आपको कितना दिया हुआ है, वन। साइन के की वैल्यू क्या है, वन एक्स माइनस ओमेगा कितना है इसका, टू और टी, तो ये हो जाएगा हमारे पास sine x minus two t. ये आपका आंसर हो गया इसका third option, x minus two t, है ना। तो ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, जो बेसिक सा वेव का अरेंजमेंट होता है, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है A sine omega t minus k x, उसमें आप वैल्यू पुट कर देंगे, तो या तो A sine omega t minus k x या A sine k x minus omega omega t minus k x या k x minus omega t, है ना। दोनों में से जो आपको अवेलेबल ऑप्शन है उसमें से सिलेक्ट करना है। ओके बेटा, तो ये बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं इसी में अगले क्वेश्चन पे।
अगला है कि कोई स्ट्रिंग है उसको अपन ने खींचा हुआ है और उसका टेंशन जो है वो डबल कर देते हैं, तो स्पीड पे क्या डिपेंडेंसी आएगी। देखो सिंपल सा स्पीड का फॉर्मूला होता है root of T by mu. T क्या होता है? टेंशन ऑफ स्ट्रिंग। म्यू क्या होता है? लीनियर मास डेंसिटी। तो ये होता है टेंशन और ये होता है लीनियर मास डेंसिटी। अब इन्होंने बोला कि हमने टेंशन को डबल कर दिया, तो ठीक है टी डैश कितना हो जाएगा? Two T. तो वी डैश कितना हो जाएगा भाई, वी जो है वो रूट टी पे डिपेंड करता है ना, तो वी डैश अपॉन वी बराबर root T dash upon T, तो टू टी बाई टी। तो इसको सोल्व करेंगे आगे तो इसमें आएगा रूट टू, इसका मतलब V dash is root two V. Okay, तो आपका रूट टू वी के हिसाब से अब इन्होंने रेशियो पूछा है इनिशियल और फाइनल का, यानी कि V dash V by V dash, this is one by root two. Okay, तो आपका आंसर हो जाएगा इसका सेकंड। तो सेकंड का आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Second option. इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक सा जो फॉर्मूला होता है वो आपको काम में लेना है। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। बच्चों अगले आते हैं हम हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक एम वन मास और एल लेंथ की एक रस्सी है, उससे आपने किसी ऑब्जेक्ट को लटकाया हुआ है। ठीक है, तो एक बार डायग्राम बनाते आते हैं क्वेश्चन के हिसाब से। एम टू मास का तो ऑब्जेक्ट है, ये जो रस्सी आपने लटकाई इसका मास एम वन है और इसकी खुद की लेंथ एल है। ठीक है, अब ये बोल रहे हैं कि रस्सी का जो फ्री एंड है जहां पे एम टू जुड़ा हुआ है वहां पे आपने एक लैम्डा वन है ना वेवलेंथ की कोई एक वेव प्रोड्यूस की इस तरह से। तो ये बोल रहे हैं कि जब ये वेव टॉप पॉइंट पे पहुंचेगी तो लैम्डा टू इसकी वेवलेंथ हो जाएगी, मतलब जब ये यहाँ पहुंचेगी ना तो इसकी वेवलेंथ लैम्डा टू और यहाँ लैम्डा वन है, है ना। तो आपको बताना है कि लैम्डा टू और लैम्डा वन का रेशियो क्या होगा। देखो सिंपल सी बात है, v इक्वल्स टू होता है एफ लैम्डा, है ना, बिल्कुल बेसिक सा फॉर्मूला है। अब ध्यान रखना फ्रीक्वेंसी कभी भी सोर्स इस पे मीडियम पे डिपेंड नहीं करती, मतलब मैं जिस फ्रीक्वेंसी की वेव बॉटम पॉइंट पे प्रोड्यूस करूंगा उसी फ्रीक्वेंसी की वेव जो है वो टॉप पॉइंट पे पहुंचेगी। Frequency does not depend on medium, इस लाइन को याद रख लो। मीडियम चेंज होने से स्पीड चेंज होती है बट फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती। तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी तो सेम रहेगी, मतलब मैं बोल सकता हूँ lambda one upon lambda two या lambda two by lambda one, ये आ जाएगा V two by V one, है ना, तो V two by V one आ जाएगा। अब वी किस पे डिपेंड करता है, वी का फॉर्मूला होता है root of T by mu, T मतलब टेंशन, म्यू मतलब मास पर लेंथ। तो V2 को मैं लिखूंगा tension T2 by T1। अब T2 tension किस पॉइंट पे, T2 tension है यहाँ पे, टॉप पॉइंट का जो टेंशन उसको मैं बोल रहा हूँ T2। तो यहाँ पे टॉप पॉइंट पे जो टेंशन है उसको बोलेंगे T2 और जो बॉटम पॉइंट पे टेंशन है उसको बोलेंगे T1। तो T2 और T1, अब T2 कितना आएगा, T2 देखो टॉप पॉइंट पे तो दोनों चीजों का वेट बैलेंस होगा, रस्सी का भी और ब्लॉक का भी। तो T2 आ जाएगा मेरे पास M one plus M two G, और टी वन कितना आएगा, बॉटम पॉइंट पे जो टेंशन है वो केवल ब्लॉक का वेट बैलेंस करने के लिए आएगा, मतलब एम टू जी। तो देखो जी से जी कट जाएगा तो आपका आ जाएगा answer lambda two by lambda one is root M one plus M two upon M two. तो आपका आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट ऑप्शन थर्ड का। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये बिल्कुल आपका आंसर यहाँ बन रहा है, है ना। और बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट याद रखना है, स्पीड का जो फॉर्मूला अभी हमने यूज किया था वही काम आ रहा है, बस साथ में एक चीज क्या ध्यान रखनी है, फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज नहीं होती, मतलब वेव जब नीचे से ऊपर जाएगी वेव की फ्रीक्वेंसी सेम रहेगी, क्योंकि जो सोर्स प्रोड्यूस कर रहा है वेव वो हर सेकंड जितनी वेव प्रोड्यूस कर रहा है उतनी वेव तो निकलेगी, कंफर्म है। अब मीडियम का इफेक्ट क्या होता है, मीडियम अगर वेव को मान लो अपोज कर रहा है, सपोज वेव को सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो वेव की स्पीड रिड्यूस होगी, तो वेवलेंथ छोटी हो जाएगी, वेव सिकुड़ जाएगी बस। और मीडियम अगर सपोर्ट कर रहा है वेवलेंथ बढ़ जाएगी, है ना, बट फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं होती। थर्ड हो गया। फिर फोर्थ आएगा। फोर्थ में आपको बोल रहा है कि रस्सी को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं और उन तीन पार्ट्स की frequency N one, N two, N three है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। तो जो रस्सी ओरिजिनल रस्सी है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी? तो देखो एक रस्सी आपके पास है ना, एल लेंथ की रस्सी मान लेते हैं, इसमें आपने इसके तीन पार्ट्स किए है ना, तो मैंने मान लिया मैंने इसके इस तरह से L1 है ना, L2 और L3 लेंथ के पार्ट किए। तो ये फ्रीक्वेंसी का रेशियो पूछ रहा है। देखो हमें पता है किसी भी रस्सी के लिए दोनों एंड पे जो फिक्स रस्सी होती है उसके लिए फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two L root of T by mu. ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, मतलब मैं ये बोल सकता हूँ frequency inversely proportional to L, है ना। तो अब यहाँ पे हमारे पास लेंथ में रिलेशन क्या है, L one plus L two plus L three बराबर एल, ठीक है। तो मैं इस रिलेशन से एल को क्या लिख सकता हूँ, frequency proportional to one upon F है ना, तो एक कांस्टेंट यूज कर लेता हूं मैं के बाई एफ, ये के कोई कांस्टेंट है, तो मैं एल वन को क्या लिखूंगा और एफ की जगह मैं एन लिख देता हूँ, फ्रीक्वेंसी को यहाँ एन से बोला हुआ है, तो ये हो जाएगा K by N one plus K by N two plus K by N three K by N. तो जब आप इन सारे डेटा में से के को रिमूव करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन अपॉन एन बराबर one upon N one plus one upon N two plus one upon N three. बिल्कुल ये रिलेशन बन रहा है। तो बिल्कुल सिंपल सा बेसिक कंसेप्ट की किसी भी रस्सी में जो स्ट्रिंग वेव प्रोड्यूस होती है, है ना, दोनों एंड पे जो फिक्स स्ट्रिंग होती है उसमें एल जो है वो इनवर्स में आता है, मतलब जितनी बड़ी रस्सी होगी उतनी कम फ्रीक्वेंसी इसमें बनेगी। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? आगे बढ़ते हैं हम इसमें फोर्थ के बाद। तो फोर्थ का आंसर क्या हो गया अपना, फर्स्ट।
अब CLC का जो प्रयास है हर गांव से, हर कस्बे से डॉक्टर और इंजीनियर बनाने का, उसी श्रृंखला में हमारे नए सेशन 2023 और 24 के लिए batch announcement, target course, foundation और टू इन वन कोर्स, ये JEE और NEET के लिए है, साथ में ये एनडीए के भी लिए है, एनडीए के लिए भी है। टारगेट कोर्स में जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ कर चुके हैं, जिनको लग रहा है कि उनकी प्रिपरेशन सही नहीं हुई है, जिन्होंने कहीं से कोचिंग नहीं की है या कोचिंग की भी है लेकिन जिनको लग रहा है कि प्रिपरेशन सही नहीं है, इस साल NEET में सिलेक्शन उनका नहीं हो पाएगा तो या JEE में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, तो ऐसे बच्चे बिना टाइम वेस्ट किए अपनी शुरुआत नेक्स्ट ईयर NEET और नेक्स्ट ईयर JEE के लिए शुरू करें। और उसके लिए टारगेट बैच आपका 6 तारीख 6 अप्रैल से शुरू हो रहा है, जिसमें 12वीं क्लास जो इस साल बच्चे पास कर चुके हैं या पहले भी अगर कभी पास कर चुके हों तो वो 6 अप्रैल से जो सेशन शुरू हो रहा है उसमें अपने टारगेट बैच में एडमिशन लें और अगले साल की तैयारी अभी शुरू करें। फाउंडेशन कोर्स, ये सारे बैचेस 6 अप्रैल से और 20 अप्रैल के बीच में शुरू हो रहे हैं। टारगेट 6 अप्रैल, फाउंडेशन 6 अप्रैल और टू इन वन 6 अप्रैल और 20 अप्रैल से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो फाउंडेशन कोर्स जिसमें इस साल जो इलेवंथ में बच्चे जा रहे हैं, जो ट्वेल्थ में जा रहे हैं, वो शुरू करेंगे। और टू इन वन कोर्स जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ में जा रहे हैं बट जिनको लग रहा है कि इलेवंथ की कोचिंग वो सही से नहीं कर पाए, है ना, या इलेवंथ में उन्होंने कोचिंग ही ज्वाइन नहीं की, अब उनको लग रहा है कि एक साल में हम अगले साल कैसे NEET और JEE देंगे, दो क्लास का कैसे कवर करेंगे, तो वो सारी शंकाओं का समाधान है टू इन वन बैच। आप टू इन वन बैच में एडमिशन लें। इसमें जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ में जाएंगे, मतलब जो नेक्स्ट ईयर 2024 में NEET और JEE देंगे, उनको इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास का एक साथ पढ़ाया जाएगा और इस तरह से उन बच्चों को एक साल के अंदर ही दोनों क्लासेस के सिलेबस कवर करवाए जाएंगे ताकि वो अगले साल फुल कॉन्फिडेंस के साथ NEET और JEE दे सके। उसके अलावा हमारे एनडीए बैच जिसमें टारगेट है ना, टारगेट वही ट्वेल्थ पास जो बच्चे हैं जो अब इस साल ट्वेल्थ पास कर लेंगे, उनके लिए 6 अप्रैल और 20 अप्रैल से बैच शुरू हो रहे हैं। एनडीए ट्वेल्थ फाउंडेशन और इलेवंथ फाउंडेशन के बीच भी 6 और 20 से शुरू हो रहे हैं। उसके अलावा हमारा प्री फाउंडेशन डिवीजन जिसमें सिक्स टू टेंथ के जो बच्चे होते हैं, सिक्स से टेंथ क्लास के, उनके लिए जूनियर क्लासेस से ही जो ओलंपियाड होते हैं, एनटीएससी एग्जाम होता है, केवीपीआई होता है, उसके लिए प्रिपरेशन करवाई जाती है। और याद रखिए ये सारे एग्जाम जो है आगे चलकर आपकी NEET और JEE में हेल्प करते हैं। तो अगर आपके बच्चे का आ, मानस डॉक्टर और इंजीनियर बनने का है तो बिल्कुल उसे आप अभी से अर्ली स्टेज में ही उस तरह की प्रैक्टिस करवाइए जिससे बच्चा आगे जाकर NEET और JEE में अच्छी रैंक निकाल सके, क्योंकि जितना जल्दी वो शुरू करेगा उतना ज़्यादा आगे तक वो बढ़ेगा। ओके, तो ये आपके फाउंडेशन कोर्सेज की डेट भी 6 अप्रैल और 20 अप्रैल। इसके बाद हम शुरू करते हैं हमारे CLC की जो प्रेजेंस है वो कहाँ कहाँ पे है। CLC का जो प्रेजेंस है SIKAR हेड ऑफिस, जहाँ पे सारे तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं जितने भी CLC के हैं। उसके अलावा हमारे सेंटर्स जो हैं वो अलवर, जयपुर में ऑफलाइन सेंटर्स है। आप अगर SIKAR के आसपास नहीं है, आपके अलवर से ज़्यादा पास पड़ता है या आपका जयपुर से ज़्यादा पास है, तो आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। उसके अलावा और इन सभी सेंटर्स पे टेस्ट, जो ऑफलाइन टेस्ट है वो भी अवेलेबल है। उसके अलावा टेस्ट सेंटर जो है जहाँ पे केवल टेस्ट है वो है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार।
ओके, तो ये हमारे टेस्ट सेंटर है, यहाँ पे आकर के आप ऑफलाइन टेस्ट सीरीज के जितने भी टेस्ट हैं वो सारे दे सकते हैं। उसके अलावा हमारे जो क्लासरूम्स हैं वो SIKAR, अलवर और जयपुर में है। CLC ने NEET 2023 को ध्यान में रखते हुए एक DIAMOND TEST SERIES लॉन्च की है, जिसमें आपकी इलेवन ट्वेल्थ का पूरा रिवीजन करवाया जाएगा। इसमें तीन पार्ट टेस्ट जो हैं, ये तीनों पार्ट टेस्ट जो है ये तो इलेवंथ के लिए हैं, उसके अलावा ये तीनों जो पार्ट टेस्ट हैं ये ट्वेल्थ के लिए हैं। उसके अलावा एक दंगल वन है जो कि इलेवंथ को कवर कर रहा है और एक दंगल टू है जो कि ट्वेल्थ को कवर कर रहा है। इस दौरान दो ए आई ओ टी भी हैं, ऑल इंडिया ओपन टेस्ट वन और टू जो कि NEET Full Syllabus के हिसाब से हैं। उसके बाद जो लास्ट के पांच टेस्ट हैं ये भी फुल सिलेबस हैं। तो दंगल थ्री से लेकर के सेवन तक पांच टेस्ट, दो ए आई ओ टी, सात फुल सिलेबस टेस्ट है, एक इलेवंथ का फुल सिलेबस है, एक ट्वेल्थ का फुल सिलेबस है, नौ टेस्ट है। उसके अलावा छह पार्ट टेस्ट, तो टोटल पंद्रह टेस्ट की सीरीज है। और इस सीरीज के थ्रू आप अपना इलेवंथ का बॉटम टू टॉप पूरा रिवीजन कर पाएंगे NEET ओरिएंटेड। तो ये सीरीज आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है और आपको बिल्कुल इसे ज्वाइन करना चाहिए। तो ये हमारा एक प्रयास आपको अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए। आगे बढ़ते हैं हमारी GURUNEETi सीरीज में। हमारा अगला सेक्शन जो वेव का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो है ऑर्गन पाइप। ऑर्गन पाइप में आपका जो क्वेश्चन आ रहा है अगला कि कोई पाइप अगर दोनों सिरों से ओपन है, है ना, दोनों एंड से ओपन है, तो उसके लिए कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, है ना, ध्यान रखना इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें बताना है। तो अब इस केस में आपको सारे स्टेटमेंट जो है वो ऑर्गन पाइप पे पढ़ने हैं और एक एक को चेक करना है। तो देखो दोनों सिरों से जो ओपन ऑर्गन पाइप होता है, हमेशा ध्यान रखना ओपन एंड में डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है। तो जो ओपन एंड होता है ना, यहाँ क्या क्या पैरामीटर होते हैं, डिस्प्लेसमेंट का तो हो जाएगा मैक्सिमम, डिस्प्लेसमेंट में मैक्सिमम वेरिएशन होता है, डिस्प्लेसमेंट यानी कि एंटी नोड होता है। और ध्यान रखना जहां डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड होता है वहां प्रेशर का क्या होता है, नोड, प्रेशर नोड मतलब प्रेशर में कोई खास वेरिएशन नहीं होगा, ठीक है। तो अब एक तो ये हो गया। उसके अलावा इसमें जो फ्रीक्वेंसी आती है, फ्रीक्वेंसी का रेशियो क्या आता है, F naught F one F two, ये रेशियो आता है वन टू थ्री इस तरह से। तो इसमें सबसे पहले स्टेटमेंट चेक करेंगे, ऑल हार्मोनिक और fundamental frequency will be generated, मतलब सभी मूल आवृत्ति के सभी संनादी, मतलब सारे मल्टीपल, इवन मल्टीपल और ओड मल्टीपल, मतलब सम और विषम दोनों तरह के संनादी उसमें उत्पन्न होंगे। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है, सही मतलब अभी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन की बात नहीं कर रहा हूं मैं। फिर ये बोल रहे हैं pressure change will be maximum at both ends, both ends, ends तो खुले हुए हैं और एंड्स पे क्या बनेगा, प्रेशर का नोड। प्रेशर नोड का मतलब क्या होता है, no change in pressure, no change in pressure. तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। Open end will be antinode of displacement, ये बात सही है कि एंटीनोड बनेगा। और odd harmonic will be generated, हाँ तो ऑड हार्मोनिक तो जनरेट होंगे सही ना, ये गलत नहीं है भाई, ये आधा सच है। हम ये बोल रहे हैं कि odd harmonics of fundamental will be generated, ये तो सही है। अगर ये बोलता only odd harmonic will be generated तो गलत हो जाता। ये अगर ऐसे बोलता केवल ऑड हार्मोनिक ही जनरेट होंगे तब तो गलत हो गया। बोल रहा ऑड हार्मोनिक भी जनरेट होंगे, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ऑड भी जनरेट होंगे, इवन भी जनरेट होंगे। तो ये स्टेटमेंट आधा सच है बट सच तो है, है ना, इसमें गलत कुछ भी नहीं लिखा है। हाँ अगर वैसे लिखता ना only odd harmonic will be generated तो गलत होता। तो अभी अपने से गलत ऑप्शन पूछा, गलत कौन सा है, not true बताना है, तो अपना ऑप्शन जो है वो सेकंड आ जाएगा इसका। तो इसका सेकंड ऑप्शन जो है फिर आपको टिक करना है ना, मतलब यही स्टेटमेंट इसमें गलत है। ओके, तो गलत है इसलिए ऑप्शन में टू टिक होगा, ध्यान रखना, सही नहीं पूछा इसमें, गलत पूछा। ये भी ध्यान से पढ़ा करो, not true वाला पूछ रहे हैं या ट्रू वाला पूछ रहे हैं। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं सिक्स क्वेश्चन पे। ये बोल रहे हैं 20 सेंटीमीटर लंबा ऑर्गन पाइप है, इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी दोनों सिरों पे ओपन ऑर्गन पाइप के डबल सेकंड ओवरटोन के बराबर है। तो जो खुला ऑर्गन पाइप है उसकी लेंथ बताओ। तो देखो बंद ये जो क्लोज वाला है उसकी तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, और ओपन वाले का क्या बोला इन्होंने, सेकंड ओवरटोन, है ना। तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्लोज वाले क्या होती है, we upon four L, है ना, और एल क्लोज ये क्या हो जाएगा V upon two L open, और सेकंड ओवरटोन क्या होता है, फंडामेंटल होता है एफ नॉट, सेकंड ओवरटोन होता है थ्री टाइम पे, F naught two F naught three F naught, तो थ्री आ गया, तो ये खत्म आ जाएगा अपने पास। तो इससे आपके पास अब इन्होंने क्या पूछा है, खुले वाले की लेंथ बतानी, तो ओपन की लेंथ क्या हो जाएगी, ओपन की लेंथ हो जाएगी ट्वेल्व बाई टू यानी कि six into L C. Close वाले की लेंथ क्या है ट्वेंटी, तो सिक्स इंटू ट्वेंटी यानी कि वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो वन ट्वेंटी सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन कि क्लोज्ड वाले की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और ओपन वाले की सेकंड ओवरटोन बराबर करना है। सेकंड ओवरटोन मतलब कि थ्री टाइम्स होता है। एंथ ओवरटोन क्या होता है, इसमें ध्यान रखना, ओपन के लिए, ओपन के लिए एंथ ओवरटोन फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वो होता है एंथ ओवरटोन होता है N plus one F naught, है ना। और क्लोज वाले में एंथ ओवरटोन क्या होता है, क्लोज वाले में एंथ ओवरटोन होता है two N plus one F naught, लेकिन इसका एफ नॉट अलग होता है, एफ नॉट डैश कर देता हूँ इसको मैं, दोनों का एफ नॉट अलग अलग होता है, है ना। ओपन वाले का एफ नॉट होता है वी बाई टू एल और क्लोज वाले का होता है V by four L. Okay, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना। तो ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, है ना। तो आपका सिक्स का ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। फिर आगे बढ़ते हैं हम सेवंथ क्वेश्चन पे।
सेवन क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक ओपन सिरे से एक, एक सिरे से क्लोज और दूसरे सिरे पे ओपन कोई पाइप है, है ना, उसको किसी ट्यूनिंग फोर्क के साथ हम वाइब्रेट करवा रहे हैं, है ना, और इसकी जो मिनिमम लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है, 50 सेंटीमीटर। तो अगली लेंथ क्या आएगी? देखो सिंपल सी बात है, मिनिमम लेंथ जो आती है ना, है ना, एल मिनिमम, भाई आप किसी भी ट्यूनिंग फोर्क को जब वाइब्रेट करवाते हो तो मिनिमम लेंथ क्या होता है कि आपका एक जो नोड है और एक एंटी नोड है वो तो बने, तो जो मिनिमम लेंथ आती है वो आती है एक्चुअली लैम्डा बाई फोर के बराबर, है ना, इस तरह से, ठीक है। तो ये एल मिनिमम। अगली लेंथ क्या आएगी? अगली लेंथ आएगी इस तरह से, है ना, ये लेंथ आएगी थ्री लैम्डा बाई फोर। तो एल मिनिमम आता है लैम्डा बाई फोर, फिर जो नेक्स्ट लेंथ आती है वो आती है थ्री लैम्डा बाई फोर, यानी कि three times of L minimum. अब मिनिमम लेंथ कितना है, 50, तो टोटल आंसर क्या हो जाएगा 150 सेंटीमीटर, है ना। भाई ध्यान रखना किसी भी पाइप में जब आप फ्रीक्वेंसी सेम रखते हो, मतलब उसी ट्यूनिंग फोर्क से वाइब्रेट करवाते हो, तो जो अलग अलग लेंथ आती है वो आती है lambda by four, three lambda by four. ये एक्चुअली रेजोनेंस लेंथ होती है ऑर्गन पाइप में, यानी कि जो रेजोनेंस ट्यूब एक्सपेरिमेंट होता है ना, उसमें लेंथ का रेशियो क्या आता है, या लेंथ आती है L one, L two, L three, ये आती है lambda by four, three lambda by four, five lambda by four and so on, है ना। तो ये होती है natural length of oscillation resonance tube experiment के केस में। तो आपका सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। इसमें कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, है ना। ये एल टू, ओके, तो ये सेकंड आंसर इसका हो गया। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन एट पे। ये बोल रहे हैं कि एक पाइप का एक सिरा क्लोज है और दूसरा ओपन है, इसकी दो नियरेस्ट फ्रिक्वेंसी जो है उसमें 220 और 260 का डिफरेंस है, मतलब 220 और 260। तो ध्यान रखना इसमें जो फ्रिक्वेंसीज का रेशियो आता है F naught, F one, F two, F three, वो रेशियो क्या आता है 1 3 5 7 9, है ना, इस तरह का रेशियो आता है। मतलब अगर मैं एफ वन को लिखना चाहूंगा तो मैं क्या लिखूंगा, थ्री एफ नोट। मैं एफ टू को लिखना चाहूंगा तो क्या लिखूंगा, फाइव एफ नोट। मैं एफ थ्री को लिखना चाहूंगा तो मैं क्या लिखूंगा, सेवन एफ नोट। तो देखो कोई भी दो कंसेक्यूटिव फ्रीक्वेंसी में कितना डिफरेंस है, जैसे इन दोनों का डिफरेंस देखना है कितना आएगा, टू एफ नोट, इन दोनों का डिफरेंस देखना है टू एफ नोट। तो यहाँ भी इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना होना चाहिए डिफरेंस, ये डिफरेंस होना चाहिए टू एफ नोट। तो टू एफ नोट जो डिफरेंस है वो आ गया इसमें, तो टू एफ नोट हो जाएगा हमारे पास, कितना आएगा difference, delta F is two F naught. तो डेल्टा एफ कितना हो गया मेरे पास, two sixty minus two twenty, तो ये हो जाएगा forty is to F naught, तो एफ नोट इज ट्वेंटी।
हर्ट्ज। तो एफ नॉट कितना है आपका आंसर, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी जो है वो 20 हर्ट्ज आएगी, है ना। तो उसी तरह से आएगा। और फिर अगर देखें तो 20 में कितना आएगा, 11 टाइम्स ऑफ एफ नॉट आ रहा है। इसका मतलब ये जो फ्रीक्वेंसी गिवन थी 220 वाली, ये एक्चुअली क्या है, 11 एफ नॉट, और ये कौन सी है, ये है 13 एफ नॉट। ओके, तो इस तरह से आपके जो है वो फ्रिक्वेंसीज आ जाएंगी। इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन के बाद नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन बोल रहे हैं कि किसी ट्यूनिंग फोर्क का यूज करके आप एक कांच की जो ट्यूब है उसमें रेजोनेंस प्रोड्यूस करवाते हो और उसकी जो एयर कॉलम है उसकी लेंथ को आप एडजस्ट करते हो। ठीक है, तो 27 डिग्री का जो टेम्परेचर है उस पर आपने एयर कॉलम की जो लेंथ यूज की है वो है 20 और 73 पे आपको दो लगातार दो कंसेक्यूटिव रेजोनेंस मिलते हैं, है ना। और ये बोल रहे हैं कि जो लेंथ है, है ना, जो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी है वो 320 है, तो आपको बताना है कि वेलोसिटी कितनी होगी। तो जैसा मैंने अभी आपको बताया था कि L1 होता है लैम्डा बाई फोर और एक्चुअली L1 प्लस E होता है। एंड करेक्शन भी आता है ना, एंड करेक्शन किसको बोलते हैं, जो देखो आपका ये एंटी नोड है थोड़ा सा बाहर बनता है, है ना, ये जो एक्स्ट्रा डिस्टेंस आती है इसको बोलते हैं एंड करेक्शन। और हम इसको मेजर नहीं कर पाते, हम केवल लेंथ को मेजर करते हैं। तो L प्लस E मिला के जो है वो लैम्डा बाई फोर होता है, है ना, यहाँ से यहाँ तक लैम्डा बाई फोर होता है। तो पहली इक्वेशन तो ये आ जाएगी, तो इसका मतलब ई प्लस ट्वेंटी बराबर लैम्डा बाई फोर, पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन क्या आती है, दूसरी आएगी मेरे पास एल टू प्लस ई बराबर थ्री लैम्डा बाई फोर, ये बताया था ना अभी, lambda by four, three lambda by four, five lambda by four, इस तरह से। तो एल टू कितना दिया आपको, seventy three plus E equals to three lambda by four. अब देखो दो अननोन दो इक्वेशन, तो मैं क्या करता हूँ इन दोनों इक्वेशन को माइनस कर देता हूँ। इक्वेशन टू में से वन को माइनस करेंगे तो 73 में से 20 माइनस करो तो क्या आएगा, 53, कितना आ जाएगा लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा कितना आएगा 106 सेंटीमीटर, लैम्डा 106 सेंटीमीटर आ गया। अब आपको बताना है वेलोसिटी, वेलोसिटी होता है एफ लैम्डा। अब ये एफ किसकी फ्रीक्वेंसी है, जो साउंड प्रोड्यूस हुआ उसकी फ्रीक्वेंसी। साउंड किसने प्रोड्यूस किया, ट्यूनिंग फोर्क ने। तो जो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी है उतनी ही फ्रीक्वेंसी का साउंड प्रोड्यूस होगा। तो फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है 320 और लैम्डा कितना है 106 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है, तो मैंने इसको 100 से डिवाइड कर दिया। तो 320 से थोड़ा सा ऊपर का अपना ऑप्शन आएगा। अब 320 से थोड़ा सा ऊपर में आपके दो ऑप्शन है, है ना। तो 320 का देखो ये कितना आएगा, ये आएगा 320 इंटू वन पॉइंट जीरो सिक्स, है ना। अब 1.1 होता तो मैं 32 आगे बढ़ा देता इसको, 320 का 10% 132 होता है, पर ये तो जीरो सिक्स आ गया ना, इसका मतलब मैं इसमें ऑलमोस्ट 19 का इंक्रीमेंट ही कर पाऊंगा। तो इसका मतलब मेरा जो अप्रोक्सीमेट ऑप्शन आएगा वो आएगा 339। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो आपका जो नाइन्थ है उसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो नाइन्थ का ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड। ओके, बच्चों नेक्स्ट आते हैं हमारे टेंथ क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन में आपको बोला है fundamental frequency of open organ pipe, तो जो बोला उसको लिख देते हैं। ओपन के लिए तो फंडामेंटल, ओपन के फंडामेंटल क्या होता है, V by two L O, ठीक है। अब ये किसके इक्वल है, थर्ड हार्मोनिक ऑफ क्लोज्ड, है ना। तो क्लोज्ड का थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक बोला बेटा, ओवरटोन नहीं बोला है। हार्मोनिक मतलब क्या होता है, उतना मल्टीपल, थर्ड मल्टीपल। तो ये कितना हो जाएगा, V by four L, और थर्ड मल्टीपल हार्मोनिक मतलब थ्री टाइम्स, है ना, तो थ्री ये आ गया, वी से वी काटो, है ना। तो आपसे क्या पूछा है, ओपन ऑर्गन पाइप की लेंथ बतानी है ना, तो ओपन ऑर्गन पाइप की लेंथ एल ओ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास four L C by six, यानी कि two by three. Closed pipe की लेंथ कितनी दी हुई थी आपको, ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा अप्रोक्स फोर्टी बाई थ्री सेंटीमीटर। तो अप्रोक्स थर्टीन पॉइंट कुछ आएगा। तो अपना एक ही ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन इसका, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, तो टेंथ का ऑप्शन हो जाएगा आपका फोर्थ, ठीक है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल सारे एक ही पैटर्न पे क्वेश्चन आ रहे हैं ना। अगला आता है इलेवेंथ। इलेवेंथ में बोल रहे हैं कि ऑर्गन पाइप है, है ना, रेजोनेंस ट्यूब है, उसमें 27 डिग्री पे अपनी जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी, ये अपनी जो फंडामेंटल मोड ऑफ वाइब्रेशन होता है, उसमें 400 हर्ट्ज पे ये वाइब्रेट करती है। अब इसी का अपन अगर टेम्परेचर जो है वो 90 डिग्री कर दें तो सेम मोड के लिए फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, है ना। अब ध्यान रखना आपने क्या करा है, आपने इसमें टेम्परेचर जो है वो 90 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया, ठीक है। तो इसका मतलब वेलोसिटी पे तो इफेक्ट आएगा इसी। V का फॉर्मूला क्या होता है, gamma R T by M, है ना भाई, V का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, gamma R T by M, ठीक है। अब इस केस में जैसे ही आपने यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ाया तो V by V dash क्या हो जाएगा, T by T dash. Temperature पहले कितना था, 273 प्लस 27, और अब कितना है, 273 प्लस 90। तो पहले का टेम्परेचर था 300 और अब आएगा 363, तो 100 और 121, इसका मतलब कितना हो जाएगा 10 बाई 11, मतलब जो v dash है वो कितना हो जाएगा 11 बाई 10 v, यानी कि 1.1 टाइम्स ऑफ वेलोसिटी। तो बेटा वेलोसिटी आ रही है 1.1 टाइम्स। अब हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो होता है ऑर्गन पाइप के केस में वो क्या होता है, v by two L, है ना। तो अब इस केस में आपने जो फ्रीक्वेंसी है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू v है, तो f बाई एफ डैश क्या हो जाएगा, v by v dash, है ना। तो v by D V dash, अब v और v dash, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि v और v dash कितना है 1.1 v, इसका मतलब f डैश कितना हो जाएगा, f डैश हो जाएगा 1.1 f। तो f की वैल्यू क्या है 440 है ना, तो ये हो जाएगा 400 है तो 400 hundred into four point one point one यानी कि 440 हर्ट्ज। तो इसका मतलब 440 हर्ट्ज जो है वो आपका आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन इलेवेंथ में। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, तो इलेवेंथ में आपका ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट, फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे। तो सिंपल यहाँ पे पहले आपको देखना है कि वेलोसिटी जो है साउंड की उस पर टेम्परेचर का इफेक्ट होता है, टेम्परेचर बढ़ाने से वेलोसिटी बढ़ेगी तो भी बात है फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी भी बढ़ जाएगी। ओके, तो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी जो है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ऐसा बोल सकते हैं हम। आगे बढ़ते हैं हम हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन बोला है कि किसी एयर में साउंड की जो वेलोसिटी है वो 340 है और जो पाइप की लेंथ है वो 85 है, तो नेचुरल ऑसिलेशन जिनकी फ्रीक्वेंसी 1250 से कम हो ऐसे कितने ऑसिलेशन होंगे। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, आ, देखो एक सिरे से बंद पाइप है, मतलब कि वन एंड क्लोज्ड पाइप है, तो वन एंड क्लोज्ड पाइप की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है, V by four L. V दिया हुआ है थ्री फोर्टी फोर, एल कितना है एट्टी फाइव बाई हंड्रेड, ये सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया तो ये कितनी बार कटेगा, चार बार कटेगा, तो आपका आंसर आएगा हंड्रेड हर्ट्ज। अब हमें पता है कि जो फ्रीक्वेंसी का रेशियो आता है F naught F one F two, वो कैसे आता है, ऑड रेशियो आता है, है ना। ये किस रेशियो में आएंगे, ऑड रेशियो में आएगा ना। तो ऑड रेशियो का मतलब अगर पहली फ्रीक्वेंसी हंड्रेड तो अगली क्या आएगी थ्री हंड्रेड, फिर आएगा five hundred, seven hundred, nine hundred, eleven hundred और अगली क्या आएगी थर्टीन हंड्रेड। अब इन्होंने पूछा है वो फ्रीक्वेंसी बताओ जो कि ट्वेल्व फिफ्टी से कम हो, तो ट्वेल्व फिफ्टी से कम कौन कौन सी, इसको छोड़ के बाकी सब, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः फ्रीक्वेंसी ऐसी है जो ट्वेल्व फिफ्टी से कम है, तो अपना ऑप्शन हो गया फोर्थ। इन्होंने ये पूछा है कि पाइप की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, फंडामेंटल या जो भी ओवरटोन आप काउंट करते हो वो सब फ्रीक्वेंसी आप देखो तो बारह सौ पचास से कम कम की कौन कौन सी फ्रीक्वेंसी, कितनी फ्रीक्वेंसी वो बताना है, तो आपका ऑप्शन हो गया इसका फोर्थ। इसमें कोई कंफ्यूजन? अगला आता है थर्टीन। थर्टीन बोला है कि एक ओपन ऑर्गन पाइप का जो सेकेंड ओवरटोन फ्रीक्वेंसी है वो एल मीटर लेंथ के क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की फर्स्ट ओवरटोन के बराबर है। तो देखो ओपन का क्या बोला, सेकंड ओवरटोन, और क्लोज्ड का कौन सा बोला है, क्लोज्ड का बोला है इन्होंने फर्स्ट ओवरटोन, है ना, फर्स्ट ओटी। अब ओपन का सेकंड ओवरटोन कितना होता है, ओपन का सेकंड ओवरटोन होता है three V by four two L, ठीक है। और क्लोज्ड का फर्स्ट ओवरटोन भी क्या होता है, three V by four L closed, है ना भाई। इसमें ऑड रेशियो में आता है, इसमें इवन ऑड दोनों आता है, तो तीन से ये थ्री वी से थ्री we cut जाएगा, तो आपका क्लोज्ड की जो लेंथ है, ओपन की जो लेंथ है वो क्या आएगी, two times of length of closed, यानी कि टू एल। तो टू एल मतलब कि मेरा आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट थर्टीन का, है ना। तो थर्टीन का आंसर हो गया इसमें फर्स्ट, इसमें कोई कंफ्यूजन।
ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे 14 क्वेश्चन पे। अगला सेक्शन जो आता है वो बीट्स वाला आता है। बीट्स वाले सेक्शन में आपको पहले सेक्शन बोला है कि कोई तीन साउंड वेव है, इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो n minus one, n, n plus one इस तरह से है, और इनके सुपर पोजिशन से आपने बीट्स बनाए, तो बताना है कि पर सेकेंड कितने बीट्स जनरेट होंगे, है ना। तो देखो हमने n minus one लिया, n लिया, n plus one लिया, इन दोनों में कितना डिफरेंस है? बीट्स का मतलब क्या होता है, बीट फ्रीक्वेंसी होती है फ्रीक्वेंसी डिफरेंस के बराबर। तो यहाँ जो बीट फ्रीक्वेंसी आएगी वो वन की आएगी, इसमें बीट फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी, इसमें भी वन की आएगी, इसमें बीट फ्रीक्वेंसी कितने डिफरेंस है, इसमें इसमें टू का डिफरेंस है। इसका मतलब यहाँ पे जो मैक्सिमम डिफरेंस जो आ रहा है वो टू का आ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे दो बीट पर सेकंड हमें सुनाई देंगी। तो आपका फोर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन? तो दो बीट हम सुनेंगे, दो बार मैक्सिमम मिनिमम सुनेंगे पर सेकंड, है ना, इन इस डिफरेंस की वजह से। ओके, अगला आता है हमारे पास फिफ्टीन। फिफ्टीन ये बोल रहे हैं कि एक अननोन फ्रीक्वेंसी सोर्स है जिसमें चार बीट पर सेकंड आते हैं, जब आप इसको एक नॉन फ्रीक्वेंसी 250 से वाइब्रेट करवाते हो। देखो नॉन फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है, 250, चार बीट आ रहे हैं अननोन को जब इसके साथ बजा रहे हैं, मतलब या तो प्लस फोर रहा होगा या माइनस फोर रहा होगा। भाई बीट फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है कि अननोन और नॉन में चार का अंतर है, तो चार का अंतर मतलब या तो 254 रहा होगा या 246 रहा होगा, यही है ना। अब इसके बाद सेकेंड हार्मोनिक जो है अननोन फ्रीक्वेंसी का, है ना, वो जब 513 के साथ बजाते हैं तो कितने बीट्स आते हैं, 5 बीट्स पर सेकंड आते हैं, है ना। तो देखो अब इसका अननोन अगर मैं 246 मानता हूं तो इसका इंटू टू कितना हो जाएगा, सेकंड हार्मोनिक का मतलब डबल, तो इसका मतलब ये हो जाएगा मेरे पास 492, और इसका डबल कितना आएगा सेकंड हार्मोनिक में, ये आएगा मेरे पास 508। अब ये बोल रहे हैं कि 513 के साथ बजाने पे 513 ये रहा, 513 और इसमें कितना डिफरेंस है 5 का, जबकि 513 और इसमें कितना डिफरेंस है, तो अच्छा खासा डिफरेंस हो गया है, तो ये तो आपका 21 का डिफरेंस हो गया। इसका मतलब 513 के साथ बजाने पे 5 बीट तभी आएंगे जब डबल करने पे फ्रीक्वेंसी 508 हुई हो, मतलब ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी 254 रही होगी। तो मेरा आंसर हो जाएगा 254 थर्ड ऑप्शन, है ना। ध्यान रखना इसमें कोई कैलकुलेशन वाला पार्ट नहीं है, मतलब कैलकुलेशन एज सच कोई नहीं है, यहाँ पे केवल जो क्वेश्चन बोल रहा है उसके हिसाब से अरेंज करते जाओ। पहले बोला 250 नॉन फ्रीक्वेंसी के साथ जब अननोन को बजाया तो आपको 4 बीट मिले, 4 बीट मिलने का मतलब है 4 का अंतर होना चाहिए, तो या तो अपना आंसर 254 आएगा या 246 आएगा। फिर उसने बोला कि आप जो भी आपके अननोन फ्रीक्वेंसी उसको डबल करो, तो मैंने इन दोनों को डबल कर दिया। तो बोल रहे हैं कि उससे जो फ्रीक्वेंसी आएगी डबल करने के बाद उसका 513 के साथ डिफरेंस जो है वो कितना होना चाहिए, 5 का होना चाहिए। तो 5 का डिफरेंस तो तभी बनेगा जब आपको 508 मिले डबल करने पे, और 508 कब मिलेगा? जब ओरिजिनल 254 रहा होगा अननोन फ्रीक्वेंसी। ओके बेटा, तो इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा 254, 15 का थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर आगे हम बढ़ते हैं हमारे 16 क्वेश्चन पे। बच्चों अगला आता है हमारा 16 क्वेश्चन। 16 क्वेश्चन में आपको बोला है कि दो डोरियाँ हैं ए और बी गिटार की, जिनमें कुछ डिफरेंस है थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी का, और 6 बीट पर सेकंड आ रहे हैं। फिर बोल रहे हैं जब बी में टेंशन कुछ कम कर रहे हैं, बी का टेंशन कम कर रहे हैं, तो पहले तो फ्रीक्वेंसी की टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी क्या है, V by two L formula होता है। वी का मतलब क्या होता है, root of T by mu, यहाँ तक कि frequency proportional to root T, मतलब जैसे जैसे आप टेंशन कम करोगे तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी भी घटेगी, है ना। अब आपने टेंशन बी का कम करा है, है ना, इसका मतलब बी की फ्रीक्वेंसी घटेगी, है ना। तो देखो पहले मैं ए की फ्रीक्वेंसी मान लेता हूं ये है, तो बी की फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, बी की फ्रीक्वेंसी जो है वो या तो एफ ए प्लस फोर आएगी, प्लस सिक्स आएगी, क्योंकि छह का डिफरेंस है, है ना, या बी की फ्रीक्वेंसी आएगी एफ ए माइनस सिक्स, है ना। अब ये बोल रहे हैं कि हम बी का टेंशन कम करें तो बी की फ्रीक्वेंसी घटनी चाहिए, तो इसका मतलब पहले अगर छह से छह का डिफरेंस था तो बी की फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम होकर एफ बी डैश मान लो ये आ जाएगी, और इधर भी ये कम होके एफ बी डैश नीचे चला जाएगा, मतलब इससे भी और कम हो जाएगा। तो हमें तो बीट बढ़ाने हैं ना, बीट तभी बढ़ेंगे जब इन दोनों में डिफरेंस बढ़े। तो देखो यहाँ तो डिफरेंस कम हो गया, डिफरेंस बढ़ने वाला केस कब है? यही तो है कि जब आप नए जो बीट आएँगे वो सात आ रहे हो। ऐसा कब है? जब ऑलरेडी बी की फ्रीक्वेंसी पहले से ए से कम हो। तो पहले से ए से कम थी, आपने बी का ही टेंशन कम किया और कम कर दिया उसकी फ्रीक्वेंसी को, है ना। ऐसे समझो कि हमने बी की फ्रीक्वेंसी पहले से कम रही होगी, फिर हमने टेंशन भी बी का ही कम किया तो उसी का टेंशन कम कर रहे हो, तो उसकी फ्रीक्वेंसी तो पहले से कम है, टेंशन कम करने से उसी की फ्रीक्वेंसी और घट जाएगी, तो डिफरेंस तो बढ़ गया ना। फिर पहले डिफरेंस अगर छह का था तो अब डिफरेंस कितना आ रहा है, सात का आ रहा है। ऐसा तब होगा जब बी की फ्रीक्वेंसी पहले से ही कम हो। इसका मतलब मेरा एक्चुअल आंसर क्या हो जाएगा, F A minus six B की फ्रीक्वेंसी का, है ना। अब ए की फ्रीक्वेंसी कितनी दी है, है ना, इसका मतलब एफ बी जो है वो एफ ए माइनस सिक्स हो जाएगा, तो फाइव थर्टी दिया हुआ है, माइनस सिक्स यानी कि फाइव ट्वेंटी फोर, तो फाइव ट्वेंटी फोर मेरा ऑप्शन हो गया इसका सिक्सटीन का फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर आगे बढ़ते हैं हमारे सेवनटीन क्वेश्चन पे, है ना। इसको एक बार मैं और रिपीट कर दूं, एफ ए ऑलरेडी आपको फाइव थर्टी दिया हुआ है, है ना। देखो एक बार और समझ लो इसको, एफ ए ऑलरेडी आपको कितना दिया हुआ है, फाइव थर्टी, अब 530 तो ये पहले से दिया हुआ है, है ना। अब आपको बोल रहे हैं 6 का डिफरेंस है, तो 6 का डिफरेंस मतलब कि या तो 536 रहा होगा बी या 524 रहा होगा। अब आप टेंशन बी का कम कर रहे हो तो बी की फ्रीक्वेंसी घटेगी। मैं मान लेता हूँ घट के ये 523 हो गई होगी या इधर से घट के 535 हो गई होगी। अब अगर 536 से 535 होती तो देखो ये तो डिफरेंस 5 के रह गया ना, जबकि इधर डिफरेंस 7 का आ गया। हमें तो डिफरेंस बढ़ाना है, तो मतलब मेरा आंसर क्या है, 524 सही है, है ना। तो बिल्कुल वैसे ही होगा अपना केस ये, तो 524 अपना ऑप्शन हो गया। ओके, बिल्कुल ये बीट के सारे क्वेश्चन ऐसे आपको बस ये अरेंजमेंट करके चेक करने होते हैं। ओके बेटा, 17 अभी आते हैं अपने डॉपलर वाले क्वेश्चन। 17 में देखो आपको क्या बोला है कि ट्रैफिक जैम में एक मोटरसाइकिल अपनी स्पीड को कम करते हुए 13 किलोमीटर पर आवर कर देता है, 36 किलोमीटर पर आवर कर देता है। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करोगे ना तो ये कितना आएगा, 36 इंटू फाइव बाई एटीन, ये हो जाएगा आपके पास 10 मीटर पर सेकेंड, है ना। अब ये बोल रहा है कि उसके आगे 18, 18 को भी फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, 5। कार की एक फ्रीक्वेंसी जो है वो है, तो मोटरसाइकिल को इसकी कितनी फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी। देखो आगे एक कार जा रही है, है ना, वो जो है 18 किलोमीटर पर आवर मतलब कि 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से जा रही है। तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, है ना, ये तो सोर्स हो गया। अब साउंड जो है वो तो ऑब्जर्वर की तरफ जा रहा है, ऑब्जर्वर जो है वो मोटरसाइकिल पर आ रहा है पीछे बैठ के, ठीक है। तो इसकी स्पीड कितनी दी हुई आपको, ऑब्जर्वर की स्पीड आपको दी गई है 10 मीटर पर सेकेंड। तो देखो साउंड की जो स्पीड है उसके तो दोनों अपोजिट में जा रहे हैं ना, तो फ्रीक्वेंसी क्या सुनाई देगी, F dash is F C minus V O upon C minus V S, O for observer, S for source, है ना, C for speed of sound. Original frequency कितना है 1392, सी स्पीड ऑफ sound कितना है 343, 343 लिख दो दोनों तरफ। अब ऑब्जर्वर कौन है, ऑब्जर्वर है ये बाइक वाला, किधर जा रहा है, साउंड जा रहा है सोर्स ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर जा रहा है अपोजिट टू साउंड। साउंड की जो डायरेक्शन है ना वो किधर है, पीछे की तरफ, इसको रेफरेंस मानना है। तो वीओ और वीएस दोनों साउंड के अपोजिट है, साउंड जा रहा है लेफ्ट साइड में, ये दोनों जा रहे हैं राइट साइड में, तो ये दोनों वेलोसिटी नेगेटिव पुट करनी है। ऑब्जर्वर की कितनी, माइनस ऑफ टेन, और इसकी कितनी, माइनस ऑफ एटीन। और ये जो मैंने इसमें लगाया है फॉर्मूला का माइनस है, ये तो आएगा सही, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सॉल्व करने पे 1392, 353 और ये कितना हो जाएगा 361।
सॉरी 18 नहीं है, 5 आएगा ना, सॉरी 5 आएगा ये, क्योंकि ये मीटर पर सेकंड में 5 है, तो 5 की वजह से 348 हो जाएगा। इसका मतलब मेरा आंसर जो है वो 1392 से बढ़ के आएगा, 1392 से बढ़ के। अब यहाँ पे ऑप्शन 2 है बढ़ने वाले, तो जब आप इसको कैलकुलेशन करके जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका 17 का जो आंसर आएगा वो आएगा थर्ड ऑप्शन 1412 हर्ट्ज, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पर आपका आंसर हो जाएगा 1412 हर्ट्ज, है ना। तो बस ये वैल्यू पुट करनी, एक सिंपल सा फॉर्मूला आपके सामने है, उसमें वैल्यू पुट करनी है। डॉपलर का सारे केस में एक ही फॉर्मूला लगता है, एफ डैश बराबर F C minus V O upon C minus V S. इसमें वी और वी एस जो है velocity of observer, velocity of source, C है स्पीड ऑफ साउंड, और ये वी और वी एस आपको विद साइन पुट करना होता है। और साइन का रेफरेंस हमेशा है, हमेशा क्या होता है, स्पीड ऑफ साउंड जो होती है वो रेफरेंस होती है। साउंड हमेशा सोर्स से ऑब्जर्वर की तरफ मानना है, ठीक है। इन बातों का ध्यान में रखते हुए बच्चों अगला आता है हमारा 18 नंबर क्वेश्चन। 18 नंबर क्वेश्चन में आपको बोला है कि 800 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी इमिट करने वाला कोई सायरन है जो कि एक रॉक की तरफ जा रहा है, है ना, एक चट्टान की तरफ जा रहा है और एक ऑब्जर्वर से दूर जा रहा है। मतलब सबसे पहले तो एक ऑब्जर्वर बना दें, ऑब्जर्वर ध्यान रखना रुका हुआ है, है ना, और एक सायरन है, मतलब कि एक सोर्स मान लो जो कि किधर जा रहा है, एक दीवार की तरफ जा रहा है। दीवार तो स्टेशनरी होती है फिर, है ना। तो इसने जो फ्रीक्वेंसी इमिट की वो एफ नॉट, वो दीवार के पास पहुंचेगी तो एफ वन हो जाएगी, और जो वो वहां से रिफ्लेक्ट होगी तो भी एफ वन हो जाएगी। और ये रुके वो ऑब्जर्वर के पास जा रही है, रुका हुआ ऑब्जर्वर तो जो रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी वो एज it is सुन लेगा। क्यों? क्योंकि रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी के लिए ऑब्जर्वर ये है रुका हुआ, और रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी का सोर्स ये है, है ना। तो रिफ्लेक्टेड वाले केस में सोर्स भी रुका हुआ, ऑब्जर्वर भी रुका हुआ, तो बाद में डॉपलर नहीं लगा, एक बार डॉपलर लगेगा बस एफ नॉट से एफ वन। तो एफ नॉट से एफ वन के केस में सोर्स कौन है, ये, ऑब्जर्वर कौन है, दीवार। ध्यान रखना दीवार को एक स्टेशनरी ऑब्जर्वर की तरह मानना होता है इस केस में। तो इस केस में क्या हो जाएगा आपके पास एफ वन बराबर F naught C minus V O C minus V S, है ना। अब यहाँ ऑब्जर्वर ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी 800, सी है 330, वी ओ ऑब्जर्वर कौन है, दीवार को ऑब्जर्वर माना अपन ने जो कि रुकी हुई है, और सोर्स कौन है, सोर्स चल रहा है साउंड की डायरेक्शन में चल रहा है ना, we speed से ही गाड़ी चल रही है, तो वी कितना हो जाएगा इस केस में, वी है 15, तो प्लस का 15 क्योंकि साउंड की डायरेक्शन में चल रही है इसलिए। तो ये आ जाएगा सॉल्व करने मेरे पास 800 1.04, तो सॉल्व करने पर आ जाएगा 838 के आसपास, है ना। तो आपका ऑप्शन जो आएगा वो अप्रोक्स 835, 838 के आसपास। तो एक ही ऑप्शन उस रेंज में अपना सेकंड ऑप्शन, तो आपका ये सेकंड ऑप्शन इसका बन जाएगा। ध्यान रखना दूसरे बार जो साउंड रिफ्लेक्ट होगा ना वो एफ वन फ्रीक्वेंसी के रिफ्लेक्ट होगा, और जो एफ वन फ्रीक्वेंसी वो एज it is observer को एफ वन सुनाई देगी। क्यों? क्योंकि ऑब्जर्वर और वॉल के बीच में फिर दोबारा डॉपलर नहीं लगाना है, क्योंकि दोनों रुके हुए हैं ना, ऑब्जर्वर भी रुका हुआ है, वॉल भी रुकी हुई है, तो एक बार ही डॉपलर लगेगा बस गाड़ी से दीवार की तरफ। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे एटीन्थ के बाद।
19 क्वेश्चन पे। 19 क्वेश्चन बोला है कि दो कार की जो स्पीड है वो 22 और 16.5 है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट आ रही है, है ना। तो एक तो आ रही है 22 की स्पीड से, है ना, दूसरी आ रही है अपने पास 16 की स्पीड से, 16.5। और ये बोल रहे हैं पहली कार का जो ड्राइवर है वो हॉर्न बजाता है, है ना, 22 वाला जो है वो हॉर्न बजाता है, और दूसरे वाला कितना फ्रीक्वेंसी सुनेगा, तो एफ नॉट ये है तो एफ वन कितना सुनाई देगा ये बताना है, ये इसका जो ऑब्जर्वर है वो, ठीक है। तो देखो स्पीड ऑफ साउंड भी इधर ही है ना, तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, एफ वन बराबर F naught C minus V O C minus V S, एक ही फॉर्मूला है। ऑब्जर्वर कौन है, ये वाला है ऑब्जर्वर, सोर्स कौन है, जो साउंड इमिट करता है वो सोर्स होता है। तो एफ नॉट कितना दिया आपको 400, स्पीड ऑफ साउंड कितना है 340, 340 वी ओ। ऑब्जर्वर की स्पीड क्या है, देखो ऑब्जर्वर साउंड के अपोजिट जा रहा है तो आपको 16.5 माइनस में लिखना पड़ेगा। भाई साउंड किधर आ रहा है, सोर्स से ऑब्जर्वर साउंड आ रहा है, मतलब कि लेफ्ट से राइट साइड में साउंड आ रहा है। ऑब्जर्वर किधर आ रहा है, राइट से लेफ्ट जा रहा है, उल्टा जा रहा है ना साउंड से, इसलिए नेगेटिव। और सोर्स कौन है, वो, वो तो साउंड की डायरेक्शन में चल रहा है, यानी कि 22 प्लस में आ जाएगा। तो मेरा ये डेटा सॉल्व करने पे आएगा 356.5 और इधर से 22 कम करोगे तो 318, ठीक है। तो अपना 400 से ज़्यादा का ऑप्शन आएगा, 400 से ज़्यादा का मेरे पास जो ऑप्शन है, और लगभग ये 1.1 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा तो 448 अपना आंसर आ जाएगा 19 का। इसमें कोई कंफ्यूजन, 448 जो आंसर आ रहा है, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेशन इसमें कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपना आंसर हो जाएगा 19 का, 19 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा थर्ड। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सेक्शन। अगले सेक्शन में हम जो पार्ट कवर करने वाले हैं वो है एसएचएम, है ना। ये दो पार्ट थे, वेव थ्योरी और एसएचएम। एसएचएम के क्वेश्चन काफी सिंपल वाले आते हैं यहाँ पे, तो शुरुआत करते हैं एसएचएम वाले सेगमेंट में। पहला बेसिक ऑफ एसएचएम, है ना। बेसिक में आपको सबसे पहले एक डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन गिवन है, तो ये बोल रहे हैं कि एक्सेलरेशन का टाइम के साथ वेरिएशन क्या होगा। देखो पहले तो वेलोसिटी निकालो, वेलोसिटी क्या हो जाएगा। अच्छा इसमें एक सिंपल सा रूल याद रख लो या तू, है ना, बजाय इसको ऐसे करने के आप इसको ऐसे करो कि एक्सेलरेशन और वेलोसिटी और ये डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी में पाई बाई टू का डिफरेंस होता है फेज का, है ना, और इसमें फिर पाई बाई टू का और डिफरेंस होता है। अब देखो कॉस का ग्राफ क्या बनता है, एक्स का जो ग्राफ बनेगा वो तो कॉस फंक्शन का बनेगा ना, ये कॉस फंक्शन का ग्राफ बन गया, ये एक्स का ग्राफ है। ध्यान रखना जो एक्स का ग्राफ है ना उससे पाई बाई टू फेज आगे आ जाओ आप, उससे कितना फेज आगे आना आपको, पाई बाई टू फेज। तो पाई बाई टू फेज आगे आओगे तो आपको वेलोसिटी का ग्राफ मिल जाएगा, ये बन गया वेलोसिटी का ग्राफ।
उससे भी पाई बाई टू फेज आगे आ जाओ तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा एक्सेलरेशन का ग्राफ। तो ये बन गया हमारा एक्सेलरेशन का ग्राफ। तो क्या करना है, एक्स का ग्राफ बना दो, एक्स के ग्राफ से पाई बाई टू आगे चले आओ आपको वेलोसिटी का ग्राफ मिलेगा, उससे पाई बाई टू और आगे चले आओ आपको एक्सेलरेशन का ग्राफ मिल जाएगा। तो फाइनली जो मेरा एक्सेलरेशन का सही ऑप्शन आएगा वो कौन सा आएगा, देखो यहां से शुरू करना ना ऐसे, तो ये मेरा जो ऑप्शन है इसका वो कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। ओके, तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर बन जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन 23 में। फिर आगे बढ़ते हैं हम हमारे 21 क्वेश्चन पे, और इसको आप चाहो तो इक्वेशन से तो कर ही सकते हो। v का मतलब क्या होता है, dx by D T होता है ना, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, cos का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन होता है, तो a omega sine omega t. फिर एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, dv by D T, sine का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, cos plus में, तो माइनस का a omega square cos omega t. तो माइनस कॉस का जो ग्राफ है वो बन गया, देखो माइनस कॉस का ग्राफ ऐसे ही शुरू होता है, है ना। तो दोनों तरीके, वैसे ग्राफ वाला ये वाला तरीका आसान है ना, ये ध्यान रखना एसएचएम में वेलोसिटी और वेलोसिटी का जो फेज है वो डिस्प्लेसमेंट से 90 आगे होता है, और एक्सेलरेशन का फेज वेलोसिटी से भी 90 आगे होता है। ओके, आगे आते हैं, हमारे पास अगला है सुपरपोजिशन का क्वेश्चन। दोनों डिस्प्लेसमेंट पहली बात तो वाई डायरेक्शन में है, तो जब सेम डायरेक्शन में ऑसिलेशन हो तो वाई नेट क्या हो जाएगा हमारे पास, y1 plus y two A sine omega t plus B cos omega t, है ना। अब देखो साइन और कॉस में फेज डिफरेंस कितना होता है, ये होता है साइन ओमेगा टी और बी इसको मैं लिखूंगा sine omega t plus 90। अब लगा दो वेक्टर के रूल में, पहला वाला एसएचएम का इनिशियल फेज क्या है जीरो, इसका इनिशियल फेज क्या है 90। तो देखो अब हमारे पास जो वेक्टर रूल आता है वो क्या कहता है कि दोनों के फेजर बनाओ, पहले वाले का एम्पलीट्यूड कितना है ए, दूसरे वाले का एम्पलीट्यूड कितना है बी, और इसका फेज कितना है 90 है ना। तो ये देखो जीरो डिग्री वाली लाइन, ये ये 90 डिग्री वाली लाइन, ये 180 वाली लाइन, 270 वाली लाइन। अब इन दोनों का वेक्टर एडिशन करोगे तो रिजल्टेंट क्या आएगा, ये आ जाएगा resultant root of A square plus B square, और जो रिजल्टेंट है वही क्या है एम्पलीट्यूड, है ना। तो root A square plus B square का एम्पलीट्यूड के साथ ये क्या करेगा, एसएचएम करेगा। कंफर्म एसएचएम तो हो गए सही है, है ना, तो बाकी ऑप्शन तो गलत ही है, है ना। और एम्पलीट्यूड जो है वो root A square plus B square आ जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? 21 के बाद 22 में आपको एक पार्टिकल जो है वो P से स्टार्ट करता है, है ना, और y axis पे इसका जो प्रोजेक्शन है ना उसकी इक्वेशन क्या होगी। तो देखो पार्टिकल जब t time पे जीरो पे वो कहाँ पे है, y axis पे है, है ना, और वो यहाँ आ रहा है, तो y axis, अब इसका जो टाइम पीरियड है वो है 4 सेकेंड, तो इसका मतलब ओमेगा कितना हो जाएगा, ओमेगा हो जाएगा two pi by T, two pi by four यानी कि पाई बाई टू सेकेंड, ये तो हो गया ओमेगा। फिर इसके बाद हमारे पास आएगा ओमेगा तो हो गया ना, अब इसके बाद हमारे पास आएगा कि तो इसमें अब यहाँ पे जो एंगल है ये कितना कवर होगा, थीटा, थीटा हो जाएगा ओमेगा टी, यानी कि पाई बाई टू टी, ये थीटा हो गया। अब वाई प्रोजेक्शन को मैं क्या लिखूंगा, जो भी आपका एम्पलीट्यूड है उसका कॉस कंपोनेंट आएगा ना वाई कम प्रोजेक्शन, तो, तो वाई हो जाएगा ए कॉस थीटा। ए कितना दिया हुआ है इन्होंने, ए इसमें दिया हुआ है हमें तीन मीटर का जो है वो दिया हुआ है, तो तीन कॉस थीटा की जगह लिखेंगे पाई बाई टू टी, तो y बराबर three cos pi by two T, ये अपना आंसर आ गया। अब देखो चेक करेंगे ना ऑप्शन भी, तो अपने पास पाई बाई टू जो है एंगुलर फ्रीक्वेंसी वो इन दोनों में तो नहीं है, ये तो गलत हो गए। इसमें फ्रीक्वेंसी पाई बाई टू है, एम्पलीट्यूड तीन, खाली एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, तो ऑप्शन को भी क्रॉस चेक कर सकते हो। अगर आपको ये सब कंपोनेंट लेना और ये सब कंफ्यूजिंग लग रहा है एग्जाम में, क्लिक नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन क्रॉस चेक कर लो, सबसे बड़े तरीका, ठीक है। और बाकी तरीका जो है वो ये है कि आप पहले ओमेगा निकालो, ओमेगा थीटा निकालो, और फिर ये ट्राइंगल जो है ना, इस ट्राइंगल को देख लो भाई, ये तो एम्पलीट्यूड वेक्टर है, ये है वाई और ये है थीटा, तो ए और वाई में क्या रिलेशन हो जाएगा, वाई बराबर ए कॉस थीटा, है ना, वो मैंने इससे लिखा है, ठीक है। तो ये अपना इजीली 22 हो गया, 22 का ऑप्शन क्या आ जाएगा, सेकंड। अगला आता है 23। 23 में बोल रहे हैं कि एक पूरे ऑसिलेशन में एवरेज वेलोसिटी क्या होती है। देखो एवरेज वेलोसिटी का मतलब मान लो यहां से पार्टिकल ऑसिलेशन कर रहा है, आगे जाएगा फिर पीछे जाएगा और फिर यहां आ गया, तो एक पूरे ऑसिलेशन के बाद नेट डिस्प्लेसमेंट कितना आता है, जीरो। तो इसका मतलब एवरेज वेलोसिटी भी क्या आ जाएगी, जीरो। तो जीरो एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा, डायरेक्ट बेटा क्वेश्चन है तो 23 का सेकंड ऑप्शन। फिर आता है 24। 24 में आपसे बोला है कि इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा। देखो जो पुराने वाला क्वेश्चन था ना अभी अपन ने किया था ए और बी, ये तो केवल मीन पोजीशन को बताता है कि मीन पोजीशन जीरो पे होने के बजाय ए नोट पे होगी। उसके बाद ये जो वेरिएबल टर्म है ना, ये अभी अपन ने सॉल्व किया था, कैसे फेजर बनाओगे, है ना, ए वेक्टर इधर आएगा, बी वेक्टर इधर आएगा, इनका रिजल्टेंट इधर जाएगा, तो रिजल्टेंट आ जाएगा root of A square plus B square, तो कितना हो जाएगा ये फोर, तो ये इसका एम्पलीट्यूड हो गया फोर। वो ए नोट से कंफ्यूज नहीं होना है, ए नोट केवल क्या बता रहा है, इसकी मीन पोजीशन जो शिफ्ट होगी उसको बता रहा है, है ना। तो इसका मतलब ये ऐसे समझना है कि वाई एक्सिस में ये ओरिजिन है मान लो, और ये कोई ए नोट है, तो इस ए नोट के अबाउट पार्टिकल ऐसे एस एच एम कर रहा है, और ये जो एम्पलीट्यूड है वो है root of A square plus B square, है ना, ये वाला एम्पलीट्यूड यहां से लेकर के यहां तक का, ठीक है, इस तरह से। तो ये अपना 24 बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है। 25, अब इसमें आपको वो फंक्शन बताना है जो नॉन पीरियोडिक मोशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। देखो साइन ओमेगा टी तो पीरियोडिक होता है, साइन का ग्राफ ऐसा बनता है, है ना। Sine omega t plus pi by four ये भी पीरियोडिक है, बस थोड़ा शिफ्ट हो जाएगा, पाई बाय फोर एंगल से आगे शिफ्ट कर दो भाई, साइन के ग्राफ को थोड़ा सा 90 के पाई बाय फोर आगे शिफ्ट हो जाओ, है ना। बस ये, ये तो था साइन का ग्राफ, ये जो ग्राफ है ये साइन थीटा का है, और ये जो मैंने बनाया वो क्या बनाया, sine theta plus pi by four का बना दिया, भाई पाई बाय फोर आगे शिफ्ट हो गए, ये डिफरेंस कितना है पाई बाय फोर जितना। ई टू दी पावर, और ये साइन ओमेगा टी देखो ये तो ऑप्शन भी खैर वही हो गया। अब आपका थर्ड ऑप्शन है e to the power minus omega t. E to the power minus omega t का ग्राफ केवल डिक्रीजिंग होता है, ये कभी रिपीट नहीं होता है, है ना। पीरियोडिक फंक्शन उसको बोलते हैं इसमें वैल्यू रिपीट हो जाए। E to the power minus omega t में कभी भी वैल्यू रिपीट नहीं होगी, इसलिए ये है नॉन पीरियोडिक फंक्शन। ओके, तो 25 का अपना ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों 26। 26 में हमें बोला है कि एक पार्टिकल जो है वो x1 x2 position पे वेलोसिटी v1 v2 रखता है, तो इसका टाइम पीरियड बताना है। तो देखो सिंपल सी बात है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का, वेलोसिटी का रिलेशन क्या होता है पोजीशन के साथ, omega root of a square minus x square, दोनों तरफ स्क्वायर करो तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसका मतलब ए स्क्वायर बराबर v square upon omega square plus x square. अब इससे देखो ये तो मैंने बेसिक सॉल्व कर लिया एक बार, अब दो इक्वेशन बनाता हूँ, v one square upon omega square plus x one square बराबर v two square upon omega square plus x two square. भाई दोनों ही एम्पलीट्यूड तो दोनों बार सेम है ना, तो एक बार एक्स वन पे we one और दूसरी बार एक्स टू पे we to रखेंगे, तो ये भी एक्चुअली ए स्क्वायर को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये भी ए स्क्वायर को ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब हमारे पास आएगा, इसको सोल्व करेंगे आगे, तो मैं ऐसा करता हूँ v one square one upon omega square common ले लेता हूँ, v one square minus v two square, इधर आ जाएगा x two square minus x one square. तो इससे ओमेगा क्या आ जाएगा मेरे पास, ओमेगा आ जाएगा v one square minus v two square x two square minus x one square, और ओमेगा होता है टू पाई बाई टी, तो टी आएगा मेरे पास two pi x two square minus x one square, ये अपना थर्ड ऑप्शन बन जाएगा इसका, है ना। बिल्कुल इजीली आपको पहले यहाँ सॉल्व कर लो, दोनों ए स्क्वायर निकाल लो, अब ए तो सेम है दोनों बार, तो एक बार we one के टर्म्स सपोर्ट कर दो, एक बार we to के टर्म्स में, और दोनों ए स्क्वायर को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए आप इन दोनों को इक्वल कर सकते हो। बेसिक कंसेप्ट यहाँ तक, उसका फिर कैलकुलेशन है। ओके, तो ये आपका इजीली क्वेश्चन हो रहा है 26। फिर उसका आता है 27। 27 में अभी मैंने समझाया था कि x और वेलोसिटी में कितना फेज डिफरेंस होता है, पाई बाई टू। वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में कितना होता है, नेक्स्ट पाई बाई टू। तो x और m में कितना हो जाएगा, पाई का डिफरेंस, ये आ गया अपना आंसर डायरेक्ट। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया 27 तो कि वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट के बीच का फेज डिफरेंस बताना है, तो 27 का आंसर हो गया अपना थर्ड ऑप्शन, बिल्कुल इजी है। 28 में बोल रहे हैं कि एक लीनियर एसएचएम का एम्पलीट्यूड 3 है और जब वो 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे होता है तो उसके स्पीड और उसका एक्सेलरेशन इक्वल होता है, तो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन इक्वल होगा। वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है omega root of A square minus X square और एक्सेलरेशन होता है ओमेगा स्क्वायर एक्स, है ना। तो इसका टाइम पीरियड पूछा है, तो देखो ए कितना दिया हुआ है, three square minus two square omega square, और ये कितना है टू, एक ओमेगा से ओमेगा काट दो तो कितना हो जाएगा nine minus four by two, ये ओमेगा हो जाएगा, तो root five by two, root five by two हो गया ओमेगा, है ना। अब आपसे क्या पूछा है इन्होंने, टाइम पीरियड पूछा है ना, जिसको टू पाई बाई टी के इक्वल कर लो, तो टी कितना हो जाएगा four pi by root five, अपना हो गया ऑप्शन थर्ड सेकंड, तो ट्वेंटी एट का हो जाएगा अपने पास सेकंड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन, इजी चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे पूछा है कि अगर फ्रीक्वेंसी ऑफ एसएचएम एन है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी की फ्रीक्वेंसी क्या होगी। देखो सिंपल सी बात है, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। एक्स की इक्वेशन को अगर मैं ए साइन ओमेगा टी लेता हूं तो u कितना आएगा, u आएगा मेरे पास एक्स स्क्वायर पे डिपेंडेंसी, यानी कि u आएगा साइन स्क्वायर पे डिपेंडेंसी। अब इसका मतलब साइन की फ्रीक्वेंसी अगर n है तो साइन स्क्वायर की फ्रीक्वेंसी क्या होती है, टू एन, याद रखना। तो इसका मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन। मतलब अगर x इस तरह के ग्राफ को फॉलो करता है तो एनर्जी जो है वो इस तरह के ग्राफ को फॉलो करेगी। कौन सी एनर्जी बेटा है, ये है पोटेंशियल एनर्जी, है ना। तो ये तो ये हो गया x का ग्राफ और ये हो जाएगा u का graph, x proportional to sine omega t और u proportional to sine square omega t, है ना। तो इस तरह का ग्राफ हो जाएगा अपना। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी मतलब फ्रीक्वेंसी डबल हो जाएगी, टी टाइम पे इसके दो साइकिल हो जाएंगे। ओके, तो आपका 29 का फर्स्ट ऑप्शन। फिर आ गया थर्ड ऑप्शन, इसमें आपको बताना है सही ऑप्शन क्या है। तो देखो जो पहला वाला है ना, ये एक डैम्प्ड ऑसिलेशन को रिप्रेजेंट करता है, मतलब y में जो एम्पलीट्यूड था a और माइनस ए, ये टाइम के साथ साथ धीरे धीरे कम हो रहा है। तो एम्पलीट्यूड कम होना मतलब डैम्पिंग होना, डैम्पिंग होना इसका मतलब पहले वाले केस में क्या मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है, नहीं, है ना। तो ये बोल रहे हैं नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस, जो कि गलत हो गया। यहाँ तो रेजिस्टेंस कंसिडरेबल है, तभी तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ये जो एम्पलीट्यूड कम हो रहा है, तो इसमें जो है वो oscillating along with air friction, air friction की वजह से ही डैम्पिंग हो रही है, मतलब कोई ना कोई रिटार्डिंग फोर्स है। तो ए का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए में तो आएगा फोर, ए में फोर, इस ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया।
अब अगला क्या है, वाई और एक्स। वाई और एक्स में देखो ये जो स्प्रिंग फोर्स होता है, ये जो अपने पास रिस्टोरिंग फोर्स होता है एसएचएम में, उसका फॉर्मूला होता है माइनस ऑफ के एक्स, है ना। तो माइनस के एक्स का मतलब क्या है, एक नेगेटिव स्लोप की लाइन आएगी। तो अगर मैं वाई एक्सिस पे एफ मान लेता हूं और एक्स को मानता हूं तो ये ग्राफ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रिस्टोरिंग फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बी में क्या हो जाएगा, ये तो हो जाएगा ए से मैच कर रहा है, ये बी से मैच कर रहा है, बी में थर्ड, तो ये भी गलत हो गया मेरे पास, है ना। अब इसमें ये गलत हो गया तो अपना फोर्थ ऑप्शन बच गया। बाकी भी चेक कर लेते हैं। ये कौन सा ग्राफ है, ये है टोटल मैकेनिकल एनर्जी कौन कंजर्व। देखो ये यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ दिया हुआ है, ये पोटेंशियल का दिया है और ये टोटल का दिया है। तो टोटल एनर्जी कंजर्व है, ये हो गया अपना डी, इसमें आ जाएगा, है ना। तो डी में आ जाएगा वन और सी में क्या आ जाएगा, देखो इसमें वाई जो है डिस्प्लेसमेंट वो कांस्टेंट है, है ना, एक्स यानी कि टाइम के साथ, इसको टाइम बोल दो, इसको डिस्प्लेसमेंट बोल दो वाई। तो इसका मतलब ये कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या है कि नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस वाले यानी कि बिना डैम्पिंग के साथ ही ऑसिलेशन कर रहा है, तो सी इसमें आ जाएगा सेकंड में। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा इसका, फोर्थ, है ना। तो आपको हर ग्राफ को क्रॉस चेक करना है, इधर लिस्ट में मैच करना है, तो आपका यहाँ फोर्थ ऑप्शन आएगा थर्टी में। इसमें कोई कंफ्यूजन? अगला बच्चों वापस आपसे थर्टी फोर, थर्टी वन क्वेश्चन से हम स्प्रिंग मास सिस्टम की बात कर रहे हैं। ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया बहुत आसान है, स्प्रिंग फोर्स का वेरिएशन कैसे होगा। तो हमें पता है स्प्रिंग फोर्स का फॉर्मूला जो होता है वो होता है minus of K X, minus of K X मतलब कि एक्स अगर पॉजिटिव तो फोर्स नेगेटिव हो जाएगा, तो नेगेटिव स्लोप की लाइन मतलब कि सेकंड ऑप्शन जो आपका थर्टी वन में बनेगा वो आपका हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? बच्चों अगला आता है हमारा thirty two question. Thirty two question में आपको बोला है कि एक ऑब्जेक्ट है एम मास का, उसको एक स्प्रिंग से अटैच किया हुआ है। तो स्प्रिंग से अटैच किया तो एम मास का ऑब्जेक्ट आपने स्प्रिंग से अटैच किया और इसका टाइम पीरियड कितना दिया हुआ है, टाइम पीरियड जो है वो तीन सेकंड दिया हुआ है, है ना, स्मॉल ऑसिलेशन के लिए। तो two pi root of M by K, ये कितना दिया हुआ है, थ्री सेकेंड, ठीक है। फिर दूसरे केस में आपसे बोला है कि हमने अगर इस मास को एम प्लस वन कर दिया तो टाइम जो है वो कितना हो जाता है, फाइव सेकेंड हो जाता है। तो t बराबर two pi root of M plus one by K, ये कितना हो गया, फाइव सेकेंड, इक्वेशन टू। दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दो, वन और टू को डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, root of M M plus one, three और फाइव, तो m upon m plus one बराबर नाइन बाई ट्वेंटी फाइव। तो ये कितना हो जाएगा, देखो सॉल्व करेंगे तो twenty five m, nine m plus nine, sixteen m बराबर नाइन, तो एम कितना हो जाएगा नाइन बाई सिक्सटीन। ये आपका थर्टी टू का थर्ड ऑप्शन। तो बच्चों आपका थर्टी टू का थर्ड ऑप्शन हो गया, ये आपके सामने सॉल्यूशन है। आगे बढ़ते हैं हमारे थर्टी थ्री क्वेश्चन पे। थर्टी थ्री क्वेश्चन में बोला है कि एक स्प्रिंग है, उसको आपने तीन हिस्सों में काट दिया, इसकी लेंथ का रेशियो वन टू थ्री है। तो देखो आपने इसकी लेंथ का रेशियो वन टू थ्री रखा होगा, है ना, तो इसकी लेंथ को मैं L, टू एल और थ्री एल मैं इस रेशियो मान लेता हूँ, ठीक है। अब हमें पता है स्प्रिंग कांस्टेंट जो होता है वो लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कि के और एल का मल्टीपल जो होता है वो कांस्टेंट होता है। मैं इसका कांस्टेंट के वन, इसका के टू और इसका के थ्री मानता हूँ। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो के वन, के टू और के थ्री का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, one by one, ratio one by two और रेशियो वन बाई थ्री, है ना। अब ये बोल रहे हैं कि इसमें से when they are connected in parallel force constant, when they are connected in series तो फोर्स कांस्टेंट है के डैश। अब देखो ध्यान समझना, अगर मैं यहाँ पे इस रेशियो की बात करता हूँ तो मैं इसको ऐसे अरेंज कर सकता हूँ, जैसे मैं इसको एल वन है ना equals to L, L two equals to two L और L three equals to three L. और ओरिजिनल स्प्रिंग क्या थी मेरे पास, ओरिजिनल स्प्रिंग जो थी मेरे पास उसको मैं मान लेता हूँ टोटल लेंथ इसको जोड़ दो सिक्स एल, तो सिक्स एल की जो स्प्रिंग थी उसका कांस्टेंट अगर के माने तो इस के और एल का मल्टीपल से क्या आएगा, K one L one equals to K L. K one यहाँ कितना है, लेंथ एल है और इसकी कितनी थी सिक्स एल, तो के वन कितना हो जाएगा सिक्स के। अब के वन अगर सिक्स के है तो के टू उसका वन बाई टू हो जाएगा, तो के टू कितना हो जाएगा थ्री के, और के थ्री कितना हो जाएगा, के थ्री हो जाएगा टू के, है ना। फिर इस रेशियो काम में ले लिया मैंने इसके बाद। तो अब इसके बाद जैसे ही हमने ये रेशियो निकाला, अब इन दोनों को तीनों को अगर सीरीज में जोड़ेंगे तो तीनों स्प्रिंग सीरीज में जोड़ो तो पहले वाला केस बन जाएगा, तो स्प्रिंग कांस्टेंट के डैश तो वापस कितना हो जाएगा, के के इक्वल आ जाएगा ना ये तो पूरा। लेकिन जब इनको पैरेलल में जोड़ेंगे तो पैरेलल में जोड़ने पे क्या होगा, पैरेलल में जोड़ने पे के इफेक्टिव जो आता है वो आता है K one plus K two plus K three. इन तीनों को जोड़ोगे आएगा six nine two eleven K आ जाएगा। तो के और के डैश क्या आ जाएगा, के डैश तो है के के बराबर और ये हो जाएगा इलेवन के के बराबर, तो मेरा आंसर हो जाएगा वन बाई इलेवन। ये सिंपल हमारा स्प्रिंग कॉम्बिनेशन जो है उसका रूल है। स्प्रिंग कॉम्बिनेशन ध्यान रखना, रेजिस्टेंस, अ, में जो होता है ना उससे उल्टा चलता है, रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़ते हैं जबकि स्प्रिंग का जो पैरेलल होगा उसमें कांस्टेंट के जुड़ेंगे। ओके, कोई कंफ्यूजन इसमें बच्चों? अगला आता है thirty four question. Thirty four question में आपको बोला है कि दो स्प्रिंग से पी और क्यू है ना, जिनके कांस्टेंट है के पी और के पी और के पी जो है वो ज्यादा दिया हुआ है। अब केस वन में आपको दोनों को सेम लेंथ से स्ट्रेच करना है और जो वर्क है वो उनमें रिलेशन बताना है। तो देखो केस वन में क्या है, इलोंगेशन सेम है। केस वन इलोंगेशन यानी कि डेल्टा एक्स या एक्स जो है वो सेम है। तो इलोंगेशन के केस में वर्क डन क्या होता है हमारे पास, हाफ के डेल्टा एक्स स्क्वायर, ये वर्क डन होगा जो कि सारा का सारा एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। तो इसका मतलब work directly proportional to K. अब के पी ज्यादा है किससे, के क्यू से, इसका मतलब वर्क भी जो है वो वर्क भी जो है वो P का ज्यादा होगा किससे, Q से। ये तो केस वन हो गया। इसी तरह से केस टू की बात करते हैं तो केस टू क्या हो जाएगा, केस टू में इलोंगेशन जो है, सॉरी केस टू में क्या बोला है, सेम फोर्स बोला हुआ है। तो केस टू में बोला है आपसे सेम फोर्स, तो सेम फोर्स के केस में, सेम फोर्स के केस में अगर बात करें तो हमारे पास जो फोर्स का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एनर्जी का फॉर्मूला या वर्क का फॉर्मूला होता है। सेम फोर्स के केस में एफ स्क्वायर अपॉन टू के, ये वर्क डन का फॉर्मूला होता है। अब इसका मतलब वर्क इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू के आ रहा है। अब हमें पता है कि के पी जो है वो के क्यू से ज़्यादा है, मतलब वर्क पी का कम आएगा किससे, वर्क क्यू से, है ना। तो दोनों केस में, पहले केस में तो वर्क पी ज़्यादा आ रहा है और दूसरे केस में वर्क पी का कम आ रहा है, तो ज़्यादा पहले और कम बाद में, वर्क पी ज़्यादा वर्क क्यू ज़्यादा। फोर्थ ऑप्शन हो गया मेरा इसका आंसर। तो इसका मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी फोर का फोर्थ। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर आगे बढ़ते हैं हम थर्टी फाइव से। ये बोल रहा है कि स्प्रिंग को टेन न्यूटन फोर्स से खींचते हैं तो पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन आता है। तो इसमें दो किलो का ऑब्जेक्ट लटकाने पे कितना इसका टाइम पीरियड आएगा। पहली जो इन्फॉर्मेशन उससे इसका स्प्रिंग कांस्टेंट निकाल लो। एफ बराबर क्या होता है, के एक्स। एफ कितना दिया हुआ है, टेन न्यूटन। के एक्स कितना है, फाइव सेंटीमीटर, ध्यान रखना। तो इसको कन्वर्ट करोगे तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो, ten to the power minus two metre में आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, five two hundred newton per metre. ये तो हो गया के की वैल्यू, ठीक है। तो के की वैल्यू जाएगी टू हंड्रेड न्यूटन पर मीटर। इसके बाद आपका जो आंसर आएगा इसमें के टू हंड्रेड न्यूटन पर मीटर के बाद इसमें जो आपका आंसर आएगा, टाइम पीरियड पूछा है कब, जब आप दो किलो का ऑब्जेक्ट लटकाते हो, two pi root M by K होता है। तो टू पाई एम कितना है टू, के कितना है टू हंड्रेड, तो ये कितना हो जाएगा two pi by root hundred, two pi by ten, pi by five, pi by five. अब पाई बाय फाइव यानी कि three point one four by five यानी कि पॉइंट सिक्स। अब पॉइंट सिक्स के आसपास अपना एक ही ऑप्शन बन रहा है, थर्ड ऑप्शन। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, आपका थर्टी फाइव का ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। ठीक है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। तो स्प्रिंग के क्वेश्चन जो है वो काफी इजी आ रहे हैं एग्जाम में, ज्यादा टफ नहीं आ रहे हैं। Simple combination, spring force, spring energy, इनके बेसिक फॉर्मूला आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं हमारे थर्टी सिक्स क्वेश्चन जो कि पेंडुलम पे बेस्ड है। ये बोल रहे हैं कि एक पेंडुलम जो है वो सफिशिएंटली हाई बिल्डिंग के रूप पे आपने लटकाया है और फ्रीली टू एंड फ्रो जा रहा है। Acceleration of bob of pendulum is 20 meter per second square at the distance of 5 meter from mean position, the time period of oscillation. देखो सिंपल सी बात है, एक्सेलरेशन क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है। ये कितना दिया हुआ है 20, ओमेगा स्क्वायर एक्स कितना दिया 5, तो ओमेगा कितना हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर 4, तो ओमेगा कितना हो जाएगा 2।
अब टाइम पीरियड पूछा है तो ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई बाई टी, है ना। तो टू से टू काटो तो टी कितना हो जाएगा, पाई, है ना। तो टी हो जाएगा पाई सेकेंड। बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला आपका जो है ए बराबर ओमेगा स्क्वायर एक्स, उसमें वैल्यू पुट करना है बस। तो 36 का आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। अगला आता है 37। 37 में बोला है कि 121 और 100 सेंटीमीटर लेंथ के दो पेंडुलम जो है वो आपस में ऑसिलेशन शुरू करते हैं और दोनों शुरुआत में अपनी मीन पोजीशन पे एक साथ सेम फेज में होते हैं। तो छोटे वाले के कितने ऑसिलेशन बाद दोनों फिर आ, मीन पोजीशन पे आ जाएंगे और सेम फेज में आ जाएंगे। तो मैं मान लेता हूं छोटे वाले के एन वन ऑसिलेशन का, अब देखो तो छोटा वाला और बड़ा वाला जो है ना उसका टाइम पीरियड का रेशियो लेते हैं अपना। तो टी वन कौन है 121 और ये कौन है 100 बाई टी, हमें पता है प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है, तो ये जाएगा 11 बाई टेन, है ना। अब इसमें देखो डायरेक्ट ऐसे कर लो ना, 11 बाई टेन तो अपना रेशियो आ गया, ठीक है। अब जो भी टाइम होगा उसमें छोटा वाला कौन सा है, छोटा वाला ये है, तो मान लिया छोटे वाले ने एन टू ऑसिलेशन किए होंगे और बड़े वाले ने एन वन ऑसिलेशन किए होंगे, है ना। मान लो बड़े वाले के एन वन ऑसिलेशन हो गए और छोटे वाले के एन टू ऑसिलेशन हो गए, तो डेल्टा टी को मैं छोटे वाले के टाइम पीरियड के फॉर्म में, बड़े वाले के टाइम पीरियड के फॉर्म में एन वन टी वन लिख सकता हूँ और दूसरे वाले के फॉर्म में एन टू टी टू लिख सकता हूँ। तो ये बोल रहे हैं छोटे वाले के कितने ऑसिलेशन बाद, तो इसका मतलब N two by N one कितना आएगा मेरे पास, T one by T two. T one कितना है 11 डिवाइड बाई टेन, मतलब कि एन टू कितना आ रहा है 11, मतलब जब तक छोटे वाला 11 ऑसिलेशन करेगा बड़े वाला 10 ऑसिलेशन करेगा, और छोटे वाला 11 ऑसिलेशन करेगा बड़े वाला 10 करेगा, उसके बाद दोनों सेम फेज में हो जाएंगे। तो छोटे वाले कितने ऑसिलेशन हुए 11, तो मेरा आंसर हो गया फोर्थ, है ना। तो 37 का मेरा आंसर क्या हो जाएगा इसका फोर्थ। इसी के साथ हमारा जो है ये GURUNEETi का नाइन्थ पार्ट कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों ने अपने एस एच एम और वेव से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझे होंगे और ये जो कंसेप्ट आपने यहाँ सीखे हैं इन्हीं पे बेस्ड आपका NEET 2023 का पेपर जो है वो आने वाला है। तो बच्चों अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से स्ट्रॉन्ग करते रहें, अपने जो भी डाउट्स हैं वो रिमूव करते रहें, CLC के यूट्यूब चैनल पे जुड़े रहें और अपनी रैंक को काफ़ी आगे तक बूस्ट करते जाएं। ओके बच्चों, thank you, all the best.